जय श्री कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मैं आपके लिए बहुत ही अचूक से उपाय लेके आती हूँ, जिनको करने से आपकी कैसी भी समस्या उससे आप निजात पा सके। इसलिए कि एक उपाय बदल सकता है आपकी किस्मत। जी हाँ, कई बार कुंडली देखने के बाद बच्चों के जीवन में ऐसे विलंब, अड़चने, बाधाएं, रुकावटें आती हैं विवाह को लेकर खासतौर से। उम्र बहुत ज़्यादा हो चुकी है, उपाय करके थक चुके हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा अचूक सा उपाय बताने जा रही हूँ जिसको करने से विवाह में किसी भी प्रकार की कैसे भी अड़चने आ रही है वो सारी दूर हो जाएगी। मगर हाँ, कोई भी उपाय कीजिए, विश्वास और श्रद्धा के साथ कीजिए। तो आपने करना क्या है, जब अड़चने, बाधाएं, रुकावटें इतनी ज़्यादा है, रिश्ते की बात पक्की होते होते टूट जाती है, रिश्ता दरवाजे पे आया और लौट गया, सगाई हो गई तो रिश्ता टूट गया, तो इस तरह की अगर समस्या कुछ भी आपके बच्चे के जीवन में चल रही है, कुंडली दोष बहुत ज़्यादा है और कोई भी रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो शनिवार के दिन एक अचूक सा उपाय ज़रूर कीजिए। आपने करना क्या है, शनिवार के दिन एक तो समय इसमें आप फिक्स कर लीजिए कि जिस समय मैं आपको बता रही हूँ उसी ही समय आपने ये उपाय करना है, समय आगे पीछे ना करें। तो शाम का समय साढ़े छः बजे जब सूर्यास्त हो जाता है, अच्छे से मतलब कि अंधेरा भी हो गया मगर आप इतना भी गहरा अंधेरा नहीं है, आप अच्छे से किसी को उसमें देख सकते हैं। तो साढ़े छः बजे से लेके साढ़े सात बजे का जो एक घंटे का समय है, उस समय अंतराल में ही आपने यह उपाय करना है। आपने करना क्या है, शनिवार के दिन आटा बिल्कुल साफ ले लीजिए और उसे गूंद लीजिए, थोड़ा सा टाइट सख्त गूंदिए जिससे कि आप आटे का दीपक बना सकें। नौ दीपक आपने आटे के बनाने हैं। अगर नहीं बना पा रहे हैं किसी कारणवश, तब आप बेझिझक होकर मिट्टी के नौ दीपक ले लीजिए। मगर मैं सबसे सर्वप्रथम आपको यही बोलूँगी कि आपने आटे का दीपक बनाना है, इसलिए कि जब कोई बहुत बड़ी मनोकामना होती है या बहुत ज़्यादा परेशानियां, रुकावटें जीवन में आ रही होती है, उसको दूर करने के लिए या बड़ी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए आटे का दीपक ही बनाया जाता है। इसलिए कि आटे का दीपक बहुत ज़्यादा शुद्ध होता है और साथ में जब हम आटे का दीपक प्रज्वलित करते हैं तो माता अन्नपूर्णा का आशीर्वाद भी हमें प्राप्त हो जाता है। तो इसीलिए आपने आटे के नौ दीपक बनाने हैं और जो मैं आपको सामग्री बता रही हूँ आप पहले से ही ला के इसे रख लीजिए। तो आपने आटे के नौ दीपक बनाने, सिंपल आटे में ध्यान रखिएगा कोई नमक नहीं, कोई हल्दी, कुछ नहीं मिलाना है, सिंपल आटा चाहिए, साफ सुथरा आटा होना चाहिए। उसके बाद आपको चाहिए थोड़े से काले तिल और थोड़े से साबुत उड़द की दाल, काली उड़द की दाल जो साबुत होती है वो चाहिए आपको, और आपको चाहिए काले तिल। ये चीजें आप रख लीजिए। अब आपको चाहिए जो लोहे की कील होती है, छोटी वाली जो मोची के पास होती है शूज में या लकड़ी के ऊपर लगाई जाती है, वो कील, लोहे की कील आपको चाहिए। नौ कील आपको चाहिए। आपने ले ली सरसों का तेल, बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए, जूठा ना हो तो आप पहले से अपना एक नई बॉटल तेल की ले आइए, सरसों के तेल की। अब आपने करना क्या है, जिस बच्चे के विवाह में जो भी विलंब या अड़चने आ रही हैं तो एक काला धागा चाहिए, सूती काला धागा जो हाथ या गले में बांधते हैं, थोड़ा मोटे वाला, वो धागा ले लीजिए। आपने बच्चे के सर से लेके पाँव के अंगूठे से नाप लीजिए। आपने नाप लिया। अगर बच्चा किसी कारणवश बाहर है तब आप सवा मीटर धागा ले लीजिए, सवा मीटर नाप के ले लीजिए। और अगर बच्चा घर में ही है तो बच्चे के सर से और पैर के अंगूठे तक नाप लीजिए। अब धागा नापने के बाद आपने उसको इस प्रकार से काटना है कि वो 18 जोत की जैसे बत्तियां बनाते हैं उस तरह से 18 कटे, मतलब आपको 9 दीपक में प्रज्वलित करना है जोड़े के साथ। सिंगल मतलब धागा नहीं रखना है, बाती नहीं बनानी है, आपने जोड़े वाली बाती बनानी है। तो आपने 18 जगह पे उसे काट लीजिए और फिर उसकी दो दो करके जोड़े बना के जो दीपक आपने आटे के बनाए उसमें बाती बनानी है आपने उसी से। आपने 9 के 9 दीपक में उसकी बाती बना लेनी है। उसके बाद सरसों का तेल भर दीजिए उसके अंदर और थोड़ा जो आपने काला तिल लिया है वो काला तिल उसके अंदर डाल दीजिए और एक जो लोहे की कील ली है 9 जगह, वो सारी एक एक कील उन 9 दीपक में डाल दीजिए। अब आपको जो मैंने समय बताया उसी समय के अंतराल में आपने ये दीपक ले जाके किसी भी पीपल के वृक्ष के पास, अब पीपल का वृक्ष आप ऐसा अपने घर के आसपास पता कर लीजिए जहाँ पे मतलब आपको सुनसान और एकांत सा मिले, जहाँ पे लोग आए नहीं, आपको परेशान नहीं करे। आपने इस बात का ध्यान रखना, कोई टोके नहीं। तो आप पहले से कोई एक ऐसा पीपल का पेड़ ढूंढ लें अपने घर के आसपास जहाँ पे आप जाके बिल्कुल अच्छे से इस पूजा को कर सकें। तो आपने ऐसा पीपल का वृक्ष देख लिया। अब आपने उस पीपल के वृक्ष के पास जाना है जिस समय अंतराल मैंने आपको बताया है। आप जाने के बाद जो आपने उड़द की दाल ली है उसकी 9 ढेरी बनाएंगे, छोटी छोटी सी ढेरी बना लीजिए। नौ नौ बनाने के बाद आपने वो जो दीपक हैं वो उसके ऊपर रख देने हैं। काली उड़द की दाल की 9 ढेरी बनानी है और जो आटे का दीपक आपने बनाया वो उसके ऊपर रख दीजिए। और रखने के बाद आपने अपनी मनोकामना, जो भी बच्चों के जीवन की परेशानी, समस्या, विवाह की अड़चनों को लेके हैं, वो बोलते हुए आपने प्रार्थना करनी है और वो 9 के 9 दीपक आपने प्रज्वलित कर देने हैं। और हाथ जोड़ के प्रार्थना कीजिए कि आपके बच्चे की जो भी विवाह की अड़चने, बाधाएं, रुकावटें आ रही हैं वो सारी दूर हो जाएं। इस तरह से आप ये करने के बाद अपने घर वापस लौट आइए। ये उपाय आपने एक शनिवार कर दिया, आप देखेंगे 7 दिन के भीतर ही भीतर आपके जो बच्चे के जीवन की समस्या वो दूर होने लगेगी। तो ये कम से कम आपने 7 शनिवार जरूर करना है। ये नहीं कि आपका एक हफ्ते या 2 हफ्ते के अंदर ही बच्चे के विवाह के योग बनने लगे, रिश्ता पक्का हो गया तो आप इसको छोड़ दे, छोड़ेंगे नहीं। पूरे 7 शनिवार आपने इसी प्रकार से इस उपाय को जरूर करना है जिस प्रकार मैंने आपको बताया। समय अंतराल वही रहेगा, समय अंतराल आप बदलेंगे बिल्कुल भी नहीं।
जो वो घड़ी बेला होती है ना, वो बहुत ही शुभ मानी जाती है। उसमें भगवान लक्ष्मी नारायण स्वयं पीपल के वृक्ष पे विराजमान होते हैं और साथ में जब आप ये उपाय शनिवार के दिन कर रहे हैं तो आपको शनि देव की कृपा दृष्टि भी प्राप्त होती है, साथ में भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा दृष्टि भी। तो आपने ये उपाय उसी ही समय बेला में करना है और किसी भी समय के बीच में नहीं। इस बात का ध्यान रखते हुए सात शनिवार आप इस उपाय को करके देखिए, कुंडली में कैसा भी दोष है, कैसी भी परेशानी, वो सारी दूर होगी। अगर संजोग नहीं बनने तो बनने लगेंगे। बच्चे का विवाह बहुत शीघ्र होगा और अच्छे घर में होगा, अच्छी वर वधु मिलेंगी, जो भी समस्या उसके जीवन की वो सारी दूर होगी। तो छोटा सा अचूक सा उपाय जरूर करके देखिए, आपके बच्चे के जीवन में परिवर्तन अवश्य आएगा। और जो भी परिवर्तन आए कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखना और जय श्री कृष्णा लिखना ना भूलना। मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो please like share and subscribe जरूर करें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन बटन को जरूर दबाना, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुंचे। अब मुझे आज्ञा दीजिए, मैं फिर आऊंगी इसी तरह के अद्भुत अनोखे उपाय के साथ में। जय श्री कृष्णा दोस्तों।